हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं जो कि हमारी टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन के सचिव हैं, आईएएस सचिव हैं, जो कि हमारे आलोक कुमार जी हैं। ये वोकेशनल और टेक्निकल शिक्षा के सचिव भी हैं और ये ट्वीट के द्वारा जो आईटीआई की इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आने वाली थी उसमें लेटेस्ट नोटिफिकेशन में ये क्या बोला है, ये सभी हम वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा, लेटेस्ट सभी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। हालांकि मैं आप लोगों को एक वीडियो बनाया था 27 सितंबर 2021 को, ठीक है, आज से लगभग तीन दिन पहले, तीन चार दिन पहले, उसमें मैं आप लोगों को बताया था कि जो आईटीआई उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से जो आईटीआई अनुदेशक की भर्ती विज्ञापन संख्या 20/7/2015 एवं विज्ञापन संख्या 16/4/2016 के अंतर्गत विज्ञापित जो हुआ था, उसमें अनुदेशकों के पद पर जो चयन हुए थे उनकी लिखित परीक्षा के लिए योजना और पाठ्यक्रम की निर्धारक तैयारी के लिए श्री दीपक कुमार यादव प्रधानाचार्य राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था बाराबंकी को सदस्य के रूप में नामित किया गया है। उनके अलावा अन्य कई लोगों को भी यहाँ पे नामित किया गया है, जैसे कि अध्यक्ष जो हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के, उनको भी बुलाया गया है। श्री एच एन राव मान माननीय सदस्य उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के, इनको भी बुलाया गया है। तीसरा जो परीक्षा नियंत्रक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के हैं उनको भी, और श्री दीपक कुमार यादव जो कि प्रधानाचार्य राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था बाराबंकी के हैं, इनको भी बुलाया गया। तो मैं इस वो वीडियो में आप लोगों को बताया था कि जो कि सोलह चार दो हज़ार सोलह और बीस सात दो हज़ार पंद्रह को जो विज्ञापित जारी किया गया था, उसमें जो भी आईटीआई अनुदेशक बने हैं उनको लिखित परीक्षा और उनकी सिलेबस तैयार करने के लिए, उनकी परीक्षा की योजना तैयार करने के लिए यहाँ पे बात की गई थी 27 सितंबर 2021 को, ठीक है। तो लेटेस्ट न्यूज़ क्या है आलोक कुमार जी का, उससे पहले मैं आलोक कुमार जी क्या बोल रहे थे उनको भी मैं दिखा देना चाहता हूँ। एक बार मैं आप लोगों को यहाँ भी याद दिला देना चाहता हूँ, जो कि यहाँ पे प्रस्तावित अनुदेशक एवं कार्यदेशक नियमावली 2021 के संबंध में जारी किया गया था 26 जुलाई 2021 को। ये लेटेस्ट था जिसमें आईटीआई की अनुदेशक भर्ती के लिए और कार्यदेशक नियमावली के संबंध में इसमें बताया गया था, जिसमें मैं ऑलरेडी इस पीडीएफ को कई बार मैं आप लोगों को डिस्कस भी कर चुका हूं। और अब देखिए ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन ना आकर कोई अन्य बात किया जा रहा है, वो न्यूज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। उससे पहले मैं अन्य बातें जो हमारे तकनीकी और वोकेशनल ट्रेनिंग के जो सचिव हैं उनके अन्य बातों को भी मैं यहाँ पे आप लोगों को एक बार याद दिला देना चाहता हूँ। फिर मैं नए आ, क्या कहें उस पर मैं ले चलूँगा और क्या निष्कर्ष निकलना चाह रहे हैं वो भी मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ ना। तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा कि आपको ITI Instructor की वैकेंसी चाहे कोई भी स्टेट से निकल कर आ रहा है तो मैं यहाँ पे इस चैनल के माध्यम से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी ना।
देखिए, तकनीकी शिक्षा के सचिव यानी कि आलोक कुमार जी, ये कितने तारीख को, 20 सितंबर को क्या बोले थे, ये क्यों बोले थे, ये भी मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले पढ़ लीजिए, the vocational education department is finalise some amendments in instructor service rule to make its compliant with DGT guideline. You will come to know about it officially once it gets cabinet approval. We also want to fill the vacancies as soon as possible. इसमें कहा गया है कि बहुत से कैंडिडेट ने जो नए नियमावली के लेकर बात हुई थी कि नया वैकेंसी आउट की जाएगी नवंबर में, तो उसमें ये बोले थे कि हम जल्दी कैबिनेट में इस बात को रखेंगे, यदि कहीं वहाँ पे अमेंडमेंट होता है, कोई सुधार होता है इंस्ट्रक्टर की सर्विस को लेकर, उसके रूल को लेकर, ठीक है, डीजीटी की गाइडलाइन में कुछ सुधार होता है, तो मैं ऑफिशियली एक बार आप लोगों को इन्फॉर्म करूँगा अप्रूवल के बाद कि लोग जैसे बोल रहे थे बहुत से कैंडिडेट की सी I T S में पेट को अनिवार्य किया किया जाए, बहुत से कैंडिडेट बोल रहे थे कि पेट को अनिवार्य नहीं किया जाए। तो आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट देखिए, बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो सिर्फ सी I T S अनिवार्य कराना चाहते हैं, ये हमें भी सही लग रहा है। लेकिन कुछ कैंडिडेट अभी भी ऐसे हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि पेट को लागू होना चाहिए, आ, जो I T upcoming I T I की इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी है उनमें, और कुछ स्टूडेंट जो हैं वो बोल रहे हैं कि अपकमिंग जो भी आईटीआई की इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी है उसमें पेट लागू नहीं होनी चाहिए। कुछ बोल रहे हैं लागू होना चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इन उसी बात को लेकर ये आलोक जी ने ये बातें बोला था। फिर मैं दिखा दूं, ये बोले थे कि इनका एम भी था रिटर्न एग्जामिनेशन को लेकर कि मंथ नवंबर में रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पेपर में भी बहुत से पेपर कटिंग में भी निकला था, आईटीआई में सतासी चौंतीस पद खाली, जल्द होंगी भर्ती। ये जल्दी कब भर्ती होंगी ये पेपर में भी निकला था, ठीक है। मैं दिखा दूं कि ये सब भर्तियां कब कंप्लीट होने वाली थी। देखिए यहाँ पे पेपर में भी निकला था कि चार हज़ार पदों पर भर्ती, आईटीआई अनुदेशकों की चार हज़ार पदों पर भर्ती जो है कब पूरा होगा, तो ये पूरा होगा आईटीआई में अनुदेशक खाली पदों पर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से भर्ती की प्रक्रिया जल्द पूरी की जाएगी ना। पीईटी का रिजल्ट आने के बाद इसकी प्रक्रिया शुरू होगी, नवंबर तक पद भरे जाने की उम्मीद है। तो अब देखिए यहाँ पे नए नए जो वैकेंसी हैं उनको भरने की बात कही जा रही है, या जो 2016 में भर्ती थे, यहाँ कहीं भी जिक्र नहीं हुआ है कि 2016 में जो भर्ती निकली थी उसको पूरा किया जाएगा। इसमें नए की बात कर किया जा रहा है ना, यानी कि खाली पदों पर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से ना, यानी कि जो भी आईटीआई में अनुदेशक के 4000 पद पर भर्ती होंगी वो जल्दी भर्ती होंगी, ये बात कही गई है। यहाँ पे आइए और मैं आप लोगों को दिखा दूँ, तो ये एम अपना लिखे ही थे। उसके बाद और क्या बातें हुई थी वो भी मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ। इस बार की जो नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं, ये आज ही का ट्वीट है, बिल्कुल लेटेस्ट ट्वीट है। इसमें बोला गया है कि 2 अक्टूबर 2021, देखिए कब, आज ही 2 अक्टूबर आज ही है, 2 अक्टूबर 2021। इसमें ये बोले हैं, dear aspirant for ITI instructor position, we are trying to first hold written examination. ये बोल रहे हैं कि पहले मैं रखना चाहता हूँ रिटन एग्जामिनेशन को for the position advertise in 2016। यहाँ पे 2016 की बात करी गई है कि जो एडवर्टाइजमेंट है 2016 का, उसमें ये सबसे पहले ये रिटन एग्जामिनेशन लेना चाहते हैं ITI Instructor की पोजीशन के लिए। उसके बाद बोल रहे हैं for the rest for rest the service rules finalise is in process and then application will be invite very soon. तो इसी एडवर्टाइज को लेकर 2016 को लेकर इस पे सर्विस रूल्स फाइनलाइज किया जा रहा है, ये प्रोसेस में है। जैसे ही ये फाइनलाइज होगा तो एप्लीकेशन आप लोगों को जल्दी देखने को मिल जाएगा, इनवाइट करेगा बहुत ही जल्दी। तो ये कब की बात की जा रही है, एडवर्टाइजमेंट नंबर 2016 की, एडवर्टाइजमेंट इन 2016 में जो आया था उसकी बात कही जा रही है। तो अब 2016 की बात कही जा रही है तो यहाँ पे साफ विदित होता है कि कोई भी नया वैकेंसी नहीं आने वाली है। नवंबर में जो एग्जाम होगा इन्हीं सब का तो होगा, अक्टूबर हो रहा है, अक्टूबर तो चल ही रहा है, उसके बाद नवंबर आने वाला है। तो पिछले का ही हो सकता है, क्योंकि पिछले में जो फॉर्म भरे हैं वही लोग दे सकते हैं, यही हो सकता है। नया तो आने की उम्मीद भी मुझे नहीं लग रहा है। नहीं, आप लोग खुद समझिए आपको क्या लग रहा है, अपनी राय दें कि क्या उम्मीद लग रहा है कि नया वैकेंसी आएगी। तो इसके लिए कुछ करना होगा गाइज, आप लोग सपोर्ट करें और कुछ आप लोग कोई भी सजेशन हो तो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या किया जाए आगे, क्योंकि देखिए बिना आप लोगों की सपोर्ट से हम, हम लोग कुछ नहीं कर सकते। आप लोग सजेशन करें, उसके बाद आगे की प्रक्रिया जारी किया जाएगा, सब लोग मिलकर जारी किया जाएगा कि नई वैकेंसी भी इनसे बोला जाए कि आलोक कुमार जी को कि नई वैकेंसी आउट की जाए, जल्दी हो सके। चाहे वो पिछले का रिटर्न एग्जामिनेशन ले रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ नए वैकेंसी को भी लाया जाए। अगर इतने दिन हो गया तो इसके बाद वैकेंसी आई नहीं है और बहुत से कैंडिडेट अभी तक इस वैकेंसी को भी बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूँ, मैं पर डे कमेंट पढ़ता रहता हूँ, मुझे भी अच्छा नहीं लगता है। कोई बोलता है कि मैं 2016 से 2015 से 2014 से अभी तक ITI Instructor की वैकेंसी का इंतज़ार कर रहा हूँ, मेरे पास एक्सपीरियंस हो गए हैं फिर भी नहीं आ रहा है। यानी कि वो आईटीआई में पढ़ा रहे हैं, प्राइवेट आईटीआई में, इंतज़ार करते करते 6-7 साल हो गए। तो ये बुरा लगता है मुझे भी, क्योंकि आप लोग कमेंट करते रहते हैं तो मैं पढ़ता रहता हूँ सारे कमेंट को। तो ये खुद से भी आप सोचिए, यदि आप भी उसी लेवल पे होते तो क्या आपको समझ में आता। कुछ लोग तो उससे झेल भी रहे हैं, ठीक है। तो इनको आलोक कुमार जी को बोला जाए कि जल्द एक नई भी वैकेंसी लाने की कोशिश करें, थोड़ी बात रखें, जो भी कैबिनेट में बात करें तो नए वैकेंसी के बारे में भी बात करें कि कब आएगा, ठीक है।
और मैं आप लोगों से फिर एक बार रिक्वेस्ट करता हूं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले कि आपको ITI Instructor की वैकेंसी की पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को मिलता रहे, चाहे वो जो भी स्टेट से इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आ रही हो। और दूसरी बात, आपने Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram Group में ज्वाइन होइए और आपसी बातों को डिस्कस किया जाए। वहाँ पे Telegram Group में ऑलरेडी बाईस सौ कैंडिडेट ऑलरेडी ज्वाइंड है, आप भी ज्वाइन होइए और पता चले कि हाँ हम लोग किस टॉपिक पे बात करेंगे, वहीं पे सभी लोग डिस्कशन भी करेंगे। और कोई क्वेरी रहता है तो कमेंट में बताएं, या आप डायरेक्टली बात करना चाहते हैं मुझे तो Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो जाकर ज़रूर आप लोग ज्वाइन करिएगा Telegram Channel और Telegram Group को, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ना। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching this video guys.